एलो गाईज ऐसी बहुत सरी अप्लिकेशन्स हमारे एंड्रोइड में महजूद है जो कि डार्क मोड में कनवर्ट नहीं होती है अभी आप देख सकते है मिरे डिवाइज अल्रेडी डार्क मोड में अनेबल है मॉसली अप्स जो है डार्क मोड में कनवर्ट हो जाती है जब मैं डार्क मोड ओन करता हूं बट कुछ एक ऐसी अप्लिकेशन्स भी होती है जो डार्क मोड में कनवर्ट नहीं होती है जैसे कि वी आप देखें तो यहां एक तम वाइट मोड में है तो मैं इसको डार्क मोड मे माई य इस तरह के applications को डार्कमाड में Конvert कर सकते हो जो कि डार्कमाड में ILD NUMBER पूरा लेखने की जबूत नहीं है आपको यहाँ option दिख जाएगा build number का आपको क्या करना है यहाँ click करना है जैसे ही आप यहाँ पर click करोगे आपको build number दिखेगा ठीक है इस build number पर आपको 7 बार लगातार click करना है तो जैसे ही आप 7 बार लगातार click करोगे आपके phone में एक secret setting खुल जाएगी जिसका नाम है developer options ठीक है आपको एक पर password डालना होगा password डालने के बाद आपका developer option खुल जाएगा यहाँ आप देख सकते हो अगर आपको developer option इस तरह की से ना दिखे ना तो आपको क्या करना है search का use करना है और direct आप यह search करना override force dark ठीक है यहाँ पर बहुत सारे options से आप confused हो जाओगे से लिए direct आप search वाल option यूज़ करना override dark force आप force dark लिख सकते हो ठीक है यहाँ देखो force dark mode का option आया है यह रहा developer options के अंदर force dark mode तो यही पर option है जिसकी मदद से आप कोई भी application को dark mode में convert कर सकते हो अपने device में ना सिरफ samsung में बलकि हर एक application में हर एक device में काम कर जाता है developer option हर एक android device में available होता है बस वो hidden रहता है उससे हमें open कर रहा है ठीक है तो अभी आप देख सकते हो जो वी आई की app है जो कि मैंने demo के लिए रखी थी अब यह dark mode में open हो चुकी है यह देखो तो इस तरीके से आप कोई भी other app जैसे बेटियम पहले dark mode में नहीं चलता था बट मैंने उसको चला के दिखाया अपने device में आपको शायद नहीं पता बट यही तरीके से में नहीं किया है तो आप भी ऐसे किसी भी application को dark mode में जला सकते हो कोई भी device हो Samsung, Oppo, Vivo, Realme, Redmi सब में यह काम करेगा That's it